दोस्तों, अगर हम लोग बात करें हैं Apple के iPhone 14 की, तो इसके रिलेटेड काफ़ी सारी नई नई खबरें आ रही है मार्केट के अंदर। और सबसे ताज़ा तरीन खबर के बारे में बात करें तो वो होती है यहाँ पे आपको एक स्पेशल टाइप के दो दो Hole Punch देखने को मिलेंगे, यानी कि एक बड़ा सा होल देखने को मिलेगा पिल शेप वाला और एक छोटा सा होल भी देखने को मिलेगा। मतलब क्या ये सच में हो सकता है, ऐसा क्या होने वाला है? चलिए आज इस वीडियो में iPhone 14 के बारे में बात करने वाले कि notch हो रहा है कि होल होने वाला है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो तो अभी जैसा होल की जैसे खबरें आई थी ना, जैसे 2017 में खबर आ रही थी कि notch होगा या नहीं होगा, और काफ़ी सारे लोगों का कहना था कि यहाँ पे notch से जो होता है ना वो iPhone का डिज़ाइन यहाँ पे ख़राब हो जाएगा। और सेम ऐसी चीज़ यहाँ पे अब Apple करना चाहती है Hole Punch के साथ। अब देखो होल आ जाए डिस्प्ले के अंदर, एक छोटा सा होल आ जाए तो इससे लोगों को कोई प्रॉब्लम है नहीं। मतलब ऑलरेडी एंड्रॉइड में तो हम एक चीज़ देख ही चुके, कितने सारे फोन्स आते हैं जिनमें आपको एक Hole Punch देखने को मिलता है, लेकिन फिर बात वही आ जाती है कि दो टाइप के अलग अलग होल्स क्यों देखने को मिल रहे हैं, एक पिल शेप वाला, एक रेगुलर साइज होल। वेल इसके पीछे का भी तो कोई खास रीजन नहीं है, लेकिन बात निकल के आ रही कि यही है क्योंकि ये जो रिपोर्ट निकल के आई वो निकल के आई डिस्प्ले पैनल से, कि डिस्प्ले पैनल का इस टाइप का ऑर्डर दिया गया है Apple ने, वहां पे आपको इस टाइप की चीजें देखने को मिल रही हैं और काफी हद तक की चीजें सच भी हो सकती हैं। तो फाइनली शायद आपको देखने को मिल जाए दो होल वाला एक स्पेशल iPhone 14 Pro और Pro Max। बिल्कुल, अब देखो पीछे का रीजन जो मेरे को समझ में आता है वो ये लग रहा है कि फेस आईडी के जो सेंसर्स होते हैं, क्योंकि अभी तक फेस आईडी notch के अंदर था और notch के अंदर से फेस आईडी स्कैन करना काफी आसान हो गया था क्योंकि कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं था। लेकिन हो सकता है सारे सेंसर फोन के पीछे ना डाल सकते हैं, इसलिए कुछ चीजें इन्होंने Pill Shaped Notch के अंदर डाल दी है और कैमरे के लिए इन्होंने एक अलग से होल बना दिया जिससे फेस आईडी और सेल्फी कैमरा दोनों का काम किया जा सके। ये एक सॉल्यूशन यहाँ पे इन्होंने प्रोवाइड करने की कोशिश करी। अब देखते हैं कि एग्जैक्टली चीजें इंप्लीमेंट होती है कि नहीं होती, लेकिन ये बात काफी इंटरेस्टिंग है कि हम काफी लंबे से सुन रहे हैं कहानी कि iPhone 14 Pro और Pro Max दोनों ही फोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा होल। तो लग रहा है कि शायद होल वाली बात सच हो सकती है और पहली बार notch लेस iPhone आपको देखने को मिल सकता है 2022 के अंदर। ये होती iPhone 14 की कहानी। लेकिन एक और बात पता चली कि इस बार जो Apple है वो एलजी वालों के साथ भी काम कर रही है और एलजी से डिस्प्ले बनवा रही है। ये नए LTPO technology के डिस्प्लेज हैं और कहा जा रहा है इस बार चारों ही iPhone में आपको high refresh rate LTPO panel ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैं iPhone 14, 14 Max, Pro, Pro Max के बारे में बात करूं। यहाँ पे एक सोचने वाली बात यह कि यहाँ पे इस बार iPhone 14 mini नाम से कोई फोन नहीं रखा जाएगा, एक 14 रखा जाएगा, 14 Max यानी कि एक 6.1 इंच का, फिर एक 6.7 इंच का, फिर ऐसे ही Pro और फिर ऐसे ही Pro Max, ये चीजें यहाँ पे रखी जाएंगी, जो कि इस बार के iPhone 14 के अंदर एक मेजर चेंज होगा। और हाँ, इस बार भी जो Apple अपना 5G modem है वो लेकर नहीं आने वाली, क्वालकॉम का ही जो 5G modem है वो भी iPhone 14 में चलेगा। कहा जा रहा है Apple का जो iPhone 15 आएगा उसके अंदर ये लोग अपना खुद का मोडेम लाएंगे। अरे वो सब तो ठीक है, ये भी कहा जा रहा है कि कैमरास में भी iPhone 15 के अंदर ही पेरिस्कोप जूम होगा, इस बार iPhone 14 के प्रो प्रो मैक्स में आपको ये चीज़ देखने को नहीं मिलेगी, जबकि इस बार iPhone 14 pro pro max में देखने को मिल सकता है 48 megapixel का कैमरा। अब 48 megapixel का इमेज सेंसर यहाँ पे जाने का पीछे का रीजन सबसे बड़ा यह है कि यहाँ पे इन्हें करनी है 8K वीडियो रिकॉर्डिंग। जो 8K वीडियो रिकॉर्डिंग होती है वो पॉसिबल नहीं है 12 megapixel से, इसलिए 48 megapixel के अंदर वो जाने वाले हैं। और जितने भी आईफोन्स हैं इन सब के अंदर जो प्राइमरी इमेज सेंसर हो वो यहाँ पे आपको प्रॉपर 48 megapixel का देखने को मिलेगा। पिक्सल बिनिंग करके लो लाइट इंप्रूव करते हैं या फिर सिर्फ 8 की वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए होता है, देखते हैं Apple वाले यहाँ पे क्या चीज़ें इंप्लीमेंट करते हैं। इसके साथ ही ये भी पता चला कि इस बार के iPhone की जो थिकनेस है वो पहले से ज़्यादा मोटी होने वाली है, यानी कि पहले से ज़्यादा मोटा होगा, बड़ा हो जाएगा iPhone, क्योंकि ओवरऑल बैटरी का साइज यहाँ पे इंक्रीज किया गया। क्योंकि बैटरी इंक्रीज की गई है तो पीछे का जो बैक पैनल होता है वो भी करा गया है। लेकिन एक बेनिफिट यहाँ पे ये रहेगा, पीछे जो कैमरा हम्प था जो पहले फोन की बॉडी से बाहर निकल रहा था वो अब फोन की बॉडी के बराबर ही आ जाएगा, कि जो फोन का जो डिजाइन है वो आगे और पीछे से कंप्लीटली प्लेन होगा। ये बिल्कुल वैसा ही हो सकता है जैसे iPhone 4 और 4S का डिजाइन था, ठीक ठीक आपको वैसी ही चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती हैं। ये हो सकता है आपको सभी iPhone में देखने को मिले, और अगर बड़ी बैटरी करके इस टाइप का डिजाइन एलिमेंट में चेंजेस लाते हैं, देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही बात की जाए तो रैम स्टोरेज से लेकर काफी इंटरेस्टिंग बात पता चली, वो ये पता चली कि इस बार जो मिनिमम रैम रखी जाएगी सभी iPhone के अंदर वो रखी जाएगी सिक्स जी बी। अभी तो क्या होता था थर्टीन, थर्टीन में फोर जी बी और प्रो प्रो मैक्स में सिक्स जी बी, इस बार across the board six G B. लेकिन जो 14 प्रो प्रो मैक्स होंगे वहां पे स्टोरेज से रिलेटेड काफी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है, और वो ये है कि यहाँ पे आपको मिनिमम टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज वर्जन देखने को मिलेगा। Apple वाले सोच रहे हैं कि वन ट्वेंटी एट जी बी को कंप्लीटली रिमूव कर दें, तो हाँ ये कुछ चीज़ें चल रही हैं। इसके साथ ही पोर्टलेस iPhone के बारे में कोई खबर नहीं कि बिना पोर्ट का iPhone सच में लोग अभी लाने वाले हैं, थोड़ा और इंतजार करेंगे, ये एक देखने वाली बात होगी। सुनने में आए नए कलर्स वगैरह देखने को मिलेंगे, कैमरास में तो इंप्रूवमेंट होने ही वाले हैं, और फाइव जी टेक्नोलॉजी रिलेटेड भी कुछ और इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे, शायद वी ओ एन आर वाली कैपेबिलिटीज़ वगैरह भी इंक्लूड हो जाए, तो वो देखने वाली बात होगी कि और क्या चीज़ें रहती हैं इधर। इसके साथ टेलीफोटो शायद अभी भी लगता है कि प्रो प्रो मैक्स तक रिजर्व करके रखा जाए, और यहाँ पे लाइडर सेंसर का भी देखना पड़ेगा कि रेगुलर 14 सीरीज वगैरह में आता है कि नहीं आता। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं Apple के iPhone 14 की। और सबसे बड़ी चीज़ तो लग रही है कि प्रो प्रो मैक्स में जो डिज़ाइन होगा वो यहाँ पे होने वाला है कंप्लीटली चेंज। अब देखते हैं कि एग्जैक्टली इस नए डिज़ाइन के साथ Apple वाले अपने iPhone को कब और किस कीमत पे यहाँ पे निकालते हैं, क्योंकि अभी देखा जाए तो जनवरी चल रहा है, फोन को लॉन्च होने में सितंबर है। देखते हैं कहानी में किस किस तरीके के टर्न आते हैं और क्या क्या नई चीज़ों का खुलासा होता है और पता चलता है कि ये फीचर भी iPhone में आने वाला है। वेल, मेरा आपसे सजेशन हो कि आप लोग वेट कीजिए, वीडियो देखते रहिए, सारी चीज़ आपको यहाँ पे टाइम टू टाइम पता चलती चली जाएंगी। और वीडियो अगर आप लोग को पसंद आते हैं, एक्साइटिंग लगते हैं और भी चीज़ जानना चाहते हो Apple के iPhone के बारे में, तो सब्सक्राइब क्यों नहीं करते? Subscribe to the channel. Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.